स्वादिश्ट सूजी का हलवा बनाने के लिए सबसे पहले एक बरतन में एक बड़ा चमच घी गरम करने के लिए रख दे जब ये घी अच्छे से पिघल जाए तब इसमें एक कटोरी सूजी डाले और करीबन पाँच मिनिट तक इसे हिलाते रहे जब सूजी का रंग बदलने लगे तब इसमें पौना कटोरी दूट डालकर इसे अच्छे से हिला ले और अब इस पर धकन रखकर करीबन दो मिनिट तक इसे पकाए इसमें एक कटूरी शक्कर डाल कर इस मिश्रन को हिलाते रहे शक्कर पिघलने के बाद इसे और भी ज़ादा स्वादिश्ट बनाने के लिए थोड़ी सी इलाइची पाउडर डाले और अच्छे से मिक्स कर दे तयार हुए इस सूजी के हलवे पर बारिक कटे हुए बादाम के तुकड़ डाल कर इसे सजा ले हमारा बढ़िया स सूजी का हलवा तयार है